Hello friends, welcome back to my channel Ejee Learners. आज की इस वीडियो में हम फ्रेंड्स जो कि एक सीरीज़ है उसके सबटाइटल से हिंदी मीनिंग के साथ कुछ डेली यूज सेंटेंसेस सीखेंगे और उसके साथ आपको उस वीडियो में इस वीडियो में न्यू वर्ड्स, Phrase और Proverb भी सीखने को मिलेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। ठीक है, मुझे जाना बेहतर होगा या मेरा जाना बेहतर होगा। All right, well I had a better go. मुझे लगता है कि यह सबसे अच्छा होगा। I think that would be best. We say I had better talk about something we need to do at a certain moment. जब हम अगर हमें कोई बात निश्चित समय पर करनी हो तो हम उसके लिए I had better talk का इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पर आपको रियलाइज़ हो कि आप लेट हो रहे हैं तो और आपका कमिटमेंट हो तो आपको कहना होगा I had a better go, मेरा जाना बेहतर होगा। अच्छा, बेहतर होगा कि हम चलें, देर हो गई। Well we had a better get going, it's late. बेहतर होगा कि हम चले, we had better get going, देर हो गई है, it's late. पिताजी को अब रात में गाड़ी चलाने की अनुमति नहीं है। Dad is not allowed to drive at night any more. You had better is different as we use this given give an order or a warning. You had better का एक डिफरेंट सेंटेंस है, हम इसका यूज़ ऑर्डर या वार्निंग देने के लिए करते हैं। तुम्हारे लिए बेहतर होगा, इसका मतलब ये होता है तुम्हारे लिए बेहतर होगा। आप सही हैं, you are right. मैं यह नहीं चाहता, I don't want that. मैं उसे डेट नहीं कर सकता, I can't date her. और बेहतर होगा कि आप फ्लर्टिंग भी देखें, and you had better watch the flirting too. ये लड़की लड़के से कहती है कि आपके लिए अच्छा होगा अगर आप फ्लर्टिंग भी देखें, क्योंकि इतने करीबी इलाकों में यह परेशानी का सबब बन सकता है। Because in such close quarters it could be trouble. अच्छा, यह कठिन सोम होने जा रहा है। Well that's going to be tough Mon. Mon M O N का मंडे मतलब है यहाँ पे, और सोम से सोमवार का मतलब है, हिंदी में मंडे को सोमवार कहते हैं। अच्छा, यह कठिन सोम होने जा रहा है। Well that's going to be tough mon Mon Monday. Then we use would be best to say at a certain idea or option inappropriate for a particular situation. हम वुड बी बेस्ट का तब यूज़ करेंगे जब हमें हम वी वुड बी बेस्ट का यूज़ तब करेंगे किसी पर्टिकुलर सिचुएशन में अगर हमें कोई चीज़ बेहतर लगे। क्या वे सही हैं? Are they right? शायद हाँ, प्रोबेबली। मेरा मतलब है शायद हमें तब तक रुकना चाहिए। I mean maybe we should hold off until जब तक हम रोज़ से बात नहीं करते। Until we talk to Rose. शायद हाँ, प्रोबेबली। मेरा मतलब है आई I mean mean, शायद हमें तब तक रुकना चाहिए जब तक हम रोज़ से बात नहीं करते। Maybe we should hold off until we talk to Rose. हमें इंतज़ार नहीं हम इंतज़ार नहीं कर सकते। We can't wait. हमें आज रात कुछ नहीं करना है। We don't have to do anything tonight. मुझे लगता है I think कि दैट वुड बी बेस्ट बेहतर होगा। मैं जा रहा हूँ। I am gonna. मैं उड़ान भरने वाला हूँ। I am gonna take off. हालांकि मुझे हालांकि पसंद है। ऑल्थो I like ऑल्थो। ठीक है, अच्छा मुझे जाना बेहतर होगा। All right, well I had better go. मुझे लगता है कि यह सबसे अच्छा होगा। I think that would be best. इस सिचुएशन में इसलिए यूज़ किया गया है क्योंकि इस सिचुएशन में ये बेहतर होगा कि ये यहाँ से चला जाए, तो I think that would be best का यूज़ हुआ है। मैं आपसे बाद में बात करूँगा। I will talk to you later. ठीक है, लेकिन इसके बारे में नहीं। Okay but not about this. Rose takes Joyce talk to you later phrase literally, but that's usually just said as a goodbye. Joyce ने talk to you later phrase use किया है, लेकिन उसका मतलब गुड बाय है। ठीक है, मैं आपसे बाद में मिलूंगा। All right, catch I will catch up with you later. हम टॉक टू यू लेटर के बजाय कैच अप का भी यूज़ कर सकते हैं। Catch up with you later. ओह, मुझे जाना है। Oh, I gotta go. मैं आपसे बाद में बात करूंगी। I will talk to you later. All right. Instead of saying talk to you later, you can also say catch you later. आप टॉक टू यू लेटर कहने की बजाय कैच यू लेटर भी कह सकते हैं। तो हम सब एक साथ जा सकते हैं। Great, so we can all go together. मुझे दौड़ना होगा। I gotta run. मैं तुम्हें बाद में मिलती हूँ या मिलता हूँ। I will catch you later.
अभी आपके वीडियो वापस लाएं। Just brought back your videos. अपनी यहाँ पे इनका कहने का मतलब है जो मैंने तुम्हें वीडियो दी थी वो वापस करो। देखिए, मुझे लगता है कि हमें पहले बात करनी चाहिए। Look, I think we need to talk about before. अब देखो, वह मेरी अब तक की सबसे अच्छी झपकी थी। Now look, that was the best nap I ever had. मुझे नहीं पता कि तुम किस बारे में बात कर रहे हो। I don't know what you are talking about. To bring something back means to return something. Bring something back का मतलब होता है कुछ चीज़ को वापस करना। It is important you don't forget about the word back. ये महत्वपूर्ण है कि आप बैक का मतलब ना भूलें। जैसे हमने कई स्टूडेंट्स को सुना है कि वो मिस्टेकनली कहते हैं I brought this, मैं इसे लाया हूँ, जबकि when they are meaning to say brought back. This also implies, जब वो कहते हैं तो ब्रॉट बैक का मतलब यही होता है किसी चीज़ का वापस देना, put back, take back. New York के बच्चों की ओर से मैं आपके, आपको पैसों, आपको पैसे स्वीकार करता हूँ, अस्वीकार करता हूँ। On behalf of the children of New York I reject your money. लेकिन हम आपको यह दे रहे हैं। But we are giving you this, और मैं इसे आपको वापस दे रहा हूँ। And I am giving it back to you. आ जाओ, कम ऑन, इसे योगदान माने। Consider it a contribution. अच्छा, वेल, यह बहुत उदार है। It is very generous. कृपया चेक ले लो, जाओ एक शानदार शादी और एक साथ एक शानदार जीवन बिताओ। Please take the cheque, go have a great wedding and a wonderful life together. मेरा मतलब है, मुझे नहीं पता कि यह होगा। I mean I had no idea that would. वह क्या बकवास था। What the hell was that. किसी चीज़ को अगर बेकार बताना हो तो हम उसके लिए सेंटेंस का यूज़ कर सकते हैं, क्या बकवास था। What the hell was that. बस देखना चाहता था कि सारा उपद्रव क्या था। Just wanted to see what all the fuss was about. Fuss word का यूज़ हम किसी चीज़ को लेके एक्साइटमेंट जब हो जाती है उसके लिए वर्ड को यूज़ करते हैं। इसका मतलब गड़बड़ भी होता है। मेरे पास बेहतर है। I have had a better. अगर कोई हमसे ask you how your day is going and you don't want to say it's going well, अगर आपसे कोई पूछता है कि दिन कैसा चल रहा है और आप यह नहीं कहना चाहते कि इट्स गोइंग वेल, तो आप इसके जगह I have a, I have had better days का प्रयोग कर सकते हैं।
मैं आपको बताऊंगा। I will tell you. उस जजमेंट ने मुझसे बहुत कुछ छीन लिया। That judging stuff took a lot out of me. तुम्हें पता है, you know, मेरे पास इस तरह की डेट्स हैं। You know I have had dates like this. आप वास्तव में हारने के लिए खड़े नहीं हो सकते। You really can't stand to lose, can you? तुम्हारा सारा चेहरा लाल हो रहा है। You your whole face is getting red. आपके कनपटी से निकल रही छोटी छोटी नसें। Little veins popping out of your temple. Temple एक वर्ड है जिसका मतलब मंदिर तो होता ही है, लेकिन हमारे कनपटी कोई प्लेन सरफेस बॉडी का, उसे भी हम टेम्पल ही बोलते हैं। और वीन्स का मतलब नसें होता है। पॉपिंग आउट मतलब बाहर चमकना, उभर कर आना। साथ ही वह शर्ट वास्तव में उन पैंटों से मेल नहीं खाती। Plus that shirt doesn't really match those pants. I will tell you also often said as I will tell you what और I am telling you. I will tell you also often said I will tell you what और I am telling you is a phrase that we say to emphasize something we are about to say. In phrase का हम तब यूज़ करते हैं जब हम किसी से कुछ कहने वाले हों। मैं आपको बता रहा हूँ, जब तक मैं नौ साल का नहीं था। I am telling you up until I was nine. मैंने सोचा था कि बंदूक की नोक एक वास्तविक जगह थी। I thought gun point was an actual place जहां अपराध हुए, वेयर क्राइम्स हैपन्ड। वो कैसे संभव है? How is that possible? शायद ऊपर जाने और अपने सोफे पर थोड़ी झपकी लेने के बारे में सोच रहा था। Thinking about maybe going upstairs and taking a little nap on my couch. मुझे इसकी परवाह क्यों होगी? Why would I care about that? किसी चीज़ की परवाह ना हो या फिर कोई चीज़ हमें ना करनी हो तो उसके लिए हम वाई why would I का यूज़ करते हैं। Why would I care about that? मुझे इसकी परवाह क्यों होगी? तुम पागल नहीं हो। मैं पागल क्यों होऊंगा? You are not mad. Why would I be mad? मुझे खेद है। कृपया घबराना बंद करें। I am so sorry. मुझे खेद है। Please stop freaking out. Freak का मतलब घबराना होता है। मैं क्यों घबराऊंगा? Please stop freaking out. I am not freaking out. मैं घबरा नहीं रहा हूँ। मैं क्यों घबरा रहा हूँगा? Why would, यहाँ पर भी मैं क्यों करूँगा का why would I का मतलब मैं क्यों करूँगा होता है। ये उन्हीं सेंटेंसेस में होगा जहाँ उसका सेंस ये आ रहा हो, हो कि मैं क्यों करूँगा, मैं क्यों घबरा रहा हूँगा। Why would I freaking out. चलो मान लो, कम ऑन एडमिट इट, वह आपकी अब तक की सबसे अच्छी झपकी थी। That was the best nap you have you ever had.
मैंने बेहतर किया है। I have had better. ठीक है, कब? ओके when. ठीक है ठीक है, ऑल राइट ऑल राइट। यह अब तक की सबसे अच्छी झपकी थी। It was the best never nap ever. मैंने कहा I said it okay, लेकिन यह ख़त्म हो चुका है। But it's over. मैं इसे फिर से करना चाहता हूँ। I want to do it again. हमें इसे फिर नहीं कर सकते। We can't do it again. क्यों नहीं? Why not? क्योंकि यह अजीब है। Because it's weird. कोई चीज़ अजीब लगे या बेकार लगे दूसरों को देखने के लिए और अपने आप को भी, तो उस उस जगह पे हम वियर्ड का यूज़ कर सकते हैं, वियर्ड का यूज़ करते हैं बिकॉज इट्स वियर्ड. ठीक है, फाइन। आप कुछ पीना चाहते हैं? You want something to drink? ज़रूर, श्योर। तुम्हें क्या मिला, मतलब तुम क्या लेना चाहते, व्हाट डू यू गोट? तुम क्या पिलाना चाहते हो? What do you got? मुझे लगता है लुक कि हमें पहले बात करनी चाहिए। I think we need to talk about before. इनमें से कौन सा सेंटेंस सही नहीं है? ही कमेंट पर कर कर बताइएगा मुझे कि इनमें से कौन सा सेंटेंस सही नहीं है। He fell asleep on the couch, he is sleeping on the couch, he is napping on the couch. ये प्रीवियस ईयर का आपको इसमें मिल जाएगा, ये वर्ड हमने एस्लीप का पिछले वीडियो में सीखा था। इसका इसका लिंक आपको यहाँ पे आई बटन में भी मिल जाएगा और आप इसका कमेंट में आंसर ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आप इसी तरीके की वीडियो और देखना चाहते हैं तो लेटेस्ट अपडेट के लिए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जब तक के लिए bye and thank you for watching my video.